अरे तुमको तो बेटी पैदा हो गई, अब तो इसकी शादी करनी होगी, तो अभी से ही ना पैसे जमा करना स्टार्ट कर दो। अभी इतना पढ़ा लिखा के क्या ही करोगे, आगे चल के तो शादी ही करानी है। अरे ये तो कितनी मोटी है, इसकी तो शादी होने से रही। अरे ये इतनी लंबी है, अरे कितनी पतली है, देखो कैसे कपड़े पहने हैं, स्ट्रैप दिख रहा है। अरे कितनी बदतमीज है, मुंह पे बात करती है। अरे अरे शाम हो गई, अभी बाहर कहाँ जा रही है, अपने भाई को साथ में लेकर के जा। और वो भाई भी कितना, सिर्फ पाँच साल का। अब जो भी हो, अब मैं ज़्यादा बोलूँगी तो फेमिनिज्म ज़्यादा हो जाएगा। नहीं, आज कोई वुमेन्स डे नहीं है, पर आने वाला है सेवेंटी सिक्स्थ इंडिपेंडेंस डे, और जो विषय हमेशा चर्चा में रहा है वो है महिलाएं। तो चलिए आप लोगों को कुछ डेटास दिखाती हूँ। 2020 के रिकॉर्ड के अनुसार हमारे देश में 48% महिलाएं हैं। हर साल पाँच लाख महिलाओं को जन्म से पहले ही मार डाला जाता है। यूएन के रिपोर्ट के अनुसार इन सेक्स सिलेक्टिव अबॉर्शंस के चलते हर दिन एटलीस्ट आठ महिलाएं मारी जाती हैं। डेटाज ये भी बताते हैं कि 2007 से लेकर के 2011 के बीच परफॉर्म किए गए 65% अबॉर्शंस अनसेफ थे। 27% अबॉर्शंस बिना किसी सहयोग के घर पर ही होते हैं। 2020 के रिपोर्ट के अनुसार भारत से 4.6 करोड़ महिलाएं गायब है। पर ये गए कहाँ, इनकी जवाबदेही कौन करेगा? खैर ये कौन सी बड़ी बात है, है ना। तो अब बात करते हैं एजुकेशन की। एजुकेशन के मामले में भारत ग्लोबल लेवल पे जो महिलाओं के शिक्षा का जो लेवल है उससे 20% पीछे चल रहा है। गांव में तो 25% महिलाएं ऐसे हैं जो कभी स्कूल गए ही नहीं, और शहरों की हालत भी कुछ खास अलग नहीं है। 13% महिलाएं शहरों से उन्होंने कभी स्कूल के दर्शन ही नहीं करे हैं। अब तर्क ये भी आता है कि महिलाओं का जो लिटरेसी रेट है वो पहले से तो बेहतर हो ही रहा है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का स्कीम भी ला दिया है, अब और क्या करें। सच्चाई ये है ना कि महिलाओं पर हुकूमत करना अब लोगों का शौक बन चुका है। एनएफएचएस के डेटा के अनुसार सिर्फ 25% महिलाएं ऐसी हैं जो एम्प्लॉयड है। इससे क्या समझ में आता है? यही कि महिलाओं को शिक्षित करने का अब एक नया कारण मिल गया है, और वो क्या कि पढ़ी लिखी होगी थोड़ा बहुत तो आगे चल के अपने बच्चों को एबीसीडी सिखा देगी। अब उसके लिए तो कम से कम टीचर नहीं लगवाना पड़ेगा, तो वहाँ भी पैसा बच जाएगा। और भी कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें सामने आती है, जैसे कि जो शादीशुदा महिलाएं काम करती है उनमें से 18% ही ऐसी है जो अब ये डिसाइड कर सकती है कि उन्हें अपने इनकम का करना क्या है। बाकी के 85% महिलाओं के इनकम के साथ तो पारिवारिक डिस्कशन लगता है कि अब इस पैसे का कहाँ इस्तेमाल किया जाए। और 14% महिलाएं तो ऐसे हैं जिनको अपने इनकम के रिगार्डिंग बोलने का हक तक नहीं है। क्या आप ये सोच सकते हैं कि 50% से भी ज़्यादा महिलाएं ऐसे हैं जिनका 2023 में यानी आज के डेट में एक मोबाइल फ़ोन तक नहीं है पर्सनल। तो थोड़ा और सुन लो। ऐसी महिलाएं जो अपने हस्बैंड से इक्वल या फिर उनसे थोड़ा ज़्यादा कमाती है, उसका परसेंटेज भी अब डिक्रीज हो रहा है। यानी कि महिलाओं को आगे बढ़ते देखना तो लोगों से सहन हो ही नहीं रहा है। अब अगर पार्लियामेंट की बात करें तो 2019 में महिलाओं का सबसे ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन था पार्लियामेंट के अंदर, पर वो परसेंटेज भी कितना, 15% से भी कम। अब हेल्थ केयर के डेटाज भी काफ़ी चौंका देने वाले हैं। 15 से 49 के एज ग्रुप में 60% महिलाएं एनीमिक है, पर उसके लिए कुछ किया नहीं जा रहा है। भला महिलाओं के लिए कौन कुछ करता है, वो तो बेकार का काम है। अब वायलेंस के मामले में भी हम किसी से पीछे नहीं है। अब हर विषय पे आगे बढ़ रहे हैं तो इसमें भी आगे बढ़ ही रहे हैं। तो एन एफ एच एस के 2019 टू 21 के पीरियड के जो डेटाज है वो ये बताते हैं कि हमारे देश की 1/3 महिलाएं जो है फिजिकल या फिर मेंटल वायलेंस का शिकार है, पर उनमें से 90% महिलाएं कभी इसको लेकर के कोई शिकायत ही नहीं करती। अब वायलेंस के मामले में भी हम किसी से पीछे नहीं हैं। तो एन एफ एच एस के 2019 से 21 तक के डेटाज ये दिखाते हैं कि हमारे देश के टोटल जितने भी महिलाएं हैं उनमें से 1/3 ऐसी है जो फिजिकल या फिर मेंटल वायलेंस का शिकार है। 18 टू 49 के एज ग्रुप में 30% महिलाएं ऐसे हैं जिनके साथ में फिजिकल वायलेंस होता है, और 15 साल के ऊपर से ही 6% महिलाएं तो ऐसी ज़रूर होती है जिनके साथ उनके लाइफ टाइम में कभी ना कभी कोई ना कोई सेक्सुअल वायलेंस तो ज़रूर हुआ होता है। पिंक मूवी में हमने ये देखा था कि नो मीन्स नो,
नो का मतलब नो होता।
पर असलियत तो ये है कि 95% महिलाएं ऐसी हैं जिनके साथ में सेक्सुअल वायलेंस उनके हस्बैंड कर रहे होते हैं, और 90% केसेस में महिलाएं इसके बारे में किसी को कुछ कह ही नहीं पाती है। 18% महिलाएं तो ऐसी भी है जो अपने हस्बैंड्स को सेक्सुअल इंटरकोर्स के लिए मना ही नहीं कर पाते हैं। सोचिए आज हम ये क्या डिस्कशन कर रहे हैं और दूसरे तरफ हमारा देश चांद पर पहुंच चुका है। तो इसका फायदा ही क्या जब आज के दिन तक महिलाओं को अपने ही घर में कोई सुरक्षा है ही नहीं। मैक्सिमम जो रेप केसेस या फिर सेक्सुअल वायलेंस के केसेस होते हैं वो उनके बहुत करीबी कोई रिश्तेदार या दोस्त उनके साथ किए होते हैं। यानी बाहर से ज़्यादा खतरा तो अब महिलाओं को अपने घर के अंदर है। हर विषय पर महिलाओं को बस ऑब्जेक्टिफाई किया जाता है।
महाभारत का युद्ध भी इसीलिए हुआ था कि द्रौपदी को निवस्त्र करने की कोशिश करी गई थी, पर हम ये भूल चुके हैं कि इस वजह से महाभारत का युद्ध भी हुआ था। पर आज हम क्या देख रहे हैं कि एक वीडियो वायरल होता है जिसमें महिलाओं को निवस्त्र कर उनका रेप करा जा रहा है और ये एक पॉलिटिकल एजेंडा बन जाता है। हमारे पीएम महोदय इस विषय पर ये कहते हैं कि रेप तो छत्तीसगढ़ और राजस्थान में भी हो रहे हैं,
चाहे राजस्थान की हो घटना, चाहे छत्तीसगढ़ की हो घटना, चाहे मणिपुर की हो, इस देश में हिंदुस्तान के किसी भी कोने में, किसी भी की राज्य सरकार में राजनीतिक वाद विवाद से ऊपर उठकर।
तो इसका मतलब आप कहना क्या चाहते हैं कि रेप तो मणिपुर में हुआ, बंगाल में हुआ, दिल्ली में हुआ, राजस्थान, छत्तीसगढ़, हर जगह होता है, तो इसमें इतनी भड़कने वाली क्या बात है? हम लोग इतने निम्न श्रेणी में आ पहुंचे हैं कि एक इतनी बड़ी घटना को बस एक नॉर्मल इंसिडेंट की तरह ट्रीट कर रहे हैं, इसे पॉलिटिकली यूज़ कर रहे हैं अपने फ़ायदे के लिए। अब जो इतना कुछ हो रहा है, आज़ादी के इतने सालों बाद भी हम इन चीज़ों को देख रहे हैं, तो इसके अगेंस्ट में एक्शन, अरे मजाक कर रहे हो क्या? एक्शन का क्या करोगे? अचार डालोगे? मौज कराई जा रही है भैया, मौज करो, महिलाओं पर राज करो। वोट के समय पे पैसे और सब्सिडी दोनों मिल जाएंगे और ज़रूरत पड़े तो एक एक खंबा भी दिलवा देंगे, उसमें क्या है।
Yeah, boy.
ज़्यादा ना इन सब विषय को लेकर के चर्चा मत करो, ठीक है?
ये बिक गई है गवर्नमेंट। अब सारे मिलके हमको पागल बना रहे।
Welcome, welcome to new independent India. तो चलिए इसी तरीके से सेवेंटी सिक्स्थ इंडिपेंडेंस डे के ओकेशन पर भी हम women empowerment को सेलिब्रेट करते हैं, our so called women empowerment. आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाते हैं। तालियां दोस्तों, तालियां कि कितना आगे बढ़ चुके हैं हम, महिलाओं के लिए एक कितना सुरक्षित देश हमने बना दिया है। तो खुश हो जाइए।